नमस्कार दोस्तों आज हम अपने वीडियो के मात्यम से बताने जा रहे हैं ठन लगकर बुखाराना पीलिया का एलक्षन जाने ऐसे साधान लक्षन और बचाओ का तरीका जिने आप आसानी से अजमार कर इस रोग से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं गर्मी और बारिस के मौसम में लोगों को होने वाले रोगों में से एक रोग है पीलिया पीलिये की वज़े से सरीर में खून की कमी होती है और सरीर का रंग पीला पढ़ने लगता है रक्त कोशिकाओं में हिमोग्लोबिन होता है जब ये कोशिकाओं तूटती है तो हिमोग्लोबिन के तूटने से बिली रूबिन नामक पीले रंग का परदार्थ निकलता है यह लिवर से फिल्टर होका निकलता है लेकिन लिवर में कुछ दिक्कतों के चलते हैं प्रक्रिया ठीक से नहीं कर पाता और बिली रूबिन बढ़ने लगता है और तवच्छा का रंग पीला पढ़ने लगता है इस्तिती को पीलिया रोक कहा जा सकते है पीलिया लीवर से जोड़ी गंबिर बिमारी है जिसका सही लाजना उन्हें पर गात करिनाम भी सामने आ सकते हैं प्यारे दोस्तों अब हम आपको पताते हैं पीलिया रोक के लक्षन आखो के सफेद भाग का पीलाओना लगाता ठकान मैसूस करना ठन लगना और बुखार आना लिवर के अन्य बिमारियों के लक्षन की तरह मरीज को भूखना लगना पेट दार्द होना मितले होना गाड़ा पीला पेशाब आना सफेद या कला पखाना आना वजन घटना पीलिया से बचाओ संतुली तहार लें साफ पानी पियें शेराब या नसिले परदार्थों का सेवन ना करना नेमित व्याम करना पीलिया रोक के कारण सरीर में होने वाली दिक्कतें थकान मैसूस होना ठन लगना बुखार आना उल्टिया होना वजन घटना पीलिया होने पर हकीम द्वारा गले में काला दागा पहनना कितना प्रभावी है क्या इन पर विश्वास किया जा सकता है काले धागे की यदि बात करें तो किसी भी तरह के अंधुश्वास को मानना ना केवर नादानी है बलकि मरीज की जान को और भी जोखी में डालने के बराबर है केवल डॉक्टर के पास ही किसी भी बिमारी का समाधान होता है इसके अलवा हकीम के दवाई में बारी दातू पाई जाती है जो लीवर और किड्नी दोनों के नुकसान में सबसे आगे होती है किसी स्तीती में लीवर भी फैल हो सकता है पीलिया के उपचार के तरीके पीलिया का इलाज मूल रूप से पीलिया के प्रेकारों पर निर्भर करता है पीलिया में केवल उबला खाना ही खाना चाहिए या दारना एकदम गलत है गन्य के रस्ते भी कोई फायदा नहीं होता सई गरेलू प्चार भी बहुत मददगार साबित हो सकते हैं आसानी से पच्चने योग्य हरी सबजिया खानी चाहिए करेला, मूली, टमाटर आदी, किरस और नारेल पानी छाच का सेवन करना चाहिए हल्दी का सेवन करना चाहिए गर का बना पोश्टिक का आर खाना चाहिए तलेवे मसालेदार खादपरदार्ट फास्ट फूड आदी का सेवन नहीं करना चाहिए क्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें